दोस्तो आयोध्या के राम मंदिर में इस्थापित की गई राम लल्ला की मूर्ती बना कर अरुण योगी राज पूरी दुनिया में प्रसिद्ध हो चुके हैं वहीं अब पश्रिम बंगाल आसन सोल के रहने वाले आशिश कुंडू और उनकी पत्नी रूबी कुंडू ने कुछ ऐसा कर दिया जिसकी खुब चर्चा हो रही है बता दे आशिश और रूबी ने मिलकर एक बच्चे का ऐसा मेकप किया है जो दिखने में हुब भू आयोध्या के राम मदिर में विराजमान राम लल्ला की तरही दिखाई दे रहा है आशिश और रूबी ने एक महिने की कड़ी महनत से मेकप का सामान तैयार किया और आबिर्दे नाम के एक 9 साल के बच्चे को आयोध्या में विराजमान राम लल्ला का स्वरूप दिया है इसके लिए आशिश ने बकाइदा बच्चे के माबाप से हाच जोड़कर अपिल की और कहा कि वो उनके बच्चे को भगवान राम का स्वरूप देना चाहते हैं बतादे आशिश और उनकी पत्नी एक ब्यूटी पालर चलाते हैं दिन में वो अपने पालर का काम देखते थे और रात को अभीर को राम लल्ला का स्वरूप देने की तयारिया करते बतादे करीब एक महिने की कड़ी मेहनत के बाद आशिश और रूबी ने राम लल्ला को एक नो साल के बच्चे में जीवन्त किया है जिसके लिए हर और इनकी खूप तारीफ हो रही है विसे दोस्तों आपको पाती पत्नी का ये काम केसा लगा नीचे कमेंट में जरूर बताए साथ ही वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले ताकि देश और दुनिया की तमाम मनुखी खबरे हम आपके लिए लाते रहे